स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में और आज की हम अपनी एटीन्थ वोकेबलरी की वीडियो स्टार्ट करते हैं और हम अपनी Vocab कैसे कर रहे हैं विद Trick या फिर कहूँ की के साथ। और इससे पहले अगर आपने पहले वाली 17 वीडियोस नहीं देखी हैं तो एक प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है वोकेबलरी के नाम से, तो जाकर आप देख सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट के आज की हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और जो आज का पहला वर्ड है वो है गॉक। गॉक इसकी प्रोनाउंसिएशन है गोक और इसका मतलब होता है बेतुका आदमी, बेतुका आदमी। और इस गोक को हम याद करेंगे कहीं ना कहीं इसकी प्रोनाउंसिएशन जो है वो भोंक, वो कुत्ते भौंकते नहीं है उससे आ रही है, ठीक है। ओके, गोक को हम याद करेंगे भोंक से। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझ लेते हैं। बेतुका, बेतुका आदमी, बेतुका, बेतुका आदमी पूरे दिन से, पूरे दिन से भौंक रहा है, भौंक रहा है। क्लियर होते हैं ना कि भी कई मूर्ख इंसान होते हैं, बस वो सारा दिन सब बोलते ही बोलते रहते हैं, उनकी बात का कोई आ, सर पैर नहीं होता, बस उनको बस बकना ही बकना होता है। तो वैसे हम इसको याद कर लेंगे। तो बेतुका बेतुका आदमी, ये यहाँ पर इसका मीनिंग आ गया और भोंक यहाँ पर की आ गया। क्लियर। गोक, गोक का मतलब होता है बेतुका आदमी या मूर्ख, ये भी होते हैं। क्लियर। तो फर्स्ट वर्ड के बाद हम अपना सेकंड वर्ड देखते हैं। सेकंड जो वर्ड है पैकाडिलो। पैकाडिलो काफी लंबा नाम है इसका, पैको डीलो, पैकाडिलो। क्लियर। इसका मतलब होता है महत्वहीन, मैं इसका मतलब होता है महत्वहीन। ओके, इस पैकाडिल को हम याद करेंगे पक्का, पक्का दिल, पक्का दिल से। पैकाडिलो को हमने याद किया पक्का दिल से। पैकाडिलो का मतलब होता है महत्वहीन। वैसे इसका मतलब जो होता है ना, हम इसका यूज करते हैं बहुत ही तुच्छ कहेंगे अपराध, बहुत ही तुच्छ अपराध, सूक्ष्म अपराध, मतलब उसको दे, उसको हम इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन इसका कहीं ना कहीं मतलब महत्वहीन भी होता है। ओके, क्लियर। पैकाडिलो इसका मतलब होता है महत्वहीन, इसको हम याद करना है पक्का दिल से। और हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। पक्का, पक्का दिल वाले लोग महत्व, ये है महत्वहीन। अरे यार ये पूरा ही गलत कर दिया क्या मैंने, एक मिनट एक मिनट मैं इसको रफ कर देता हूँ। ओके, पक्का दिल वाले लोग महत्वहीन बात करते हैं, बात करते हैं, क्योंकि भैया उनके दिल में कोई भी इमोशन नहीं होता, तो इसलिए वो महत्वहीन, यानी उनकी बात का भी सर पैर नहीं होता, ऐसा समझो। तो पक्के दिल वाले लोग कैसे बात करते हैं, महत्वहीन बात करते हैं। पैकाडिलो का मतलब होता है महत्वहीन, और हमने इसको याद किया पक्का दिल से। ओके, सेकंड वर्ड के बाद हम थर्ड वर्ड की तरफ चलते हैं। थर्ड जो वर्ड है वो है क्वॉश।
कोश, इसका मतलब होता है रद्द कर देना या समाप्त कर देना। और इस कोश को हम याद करने वाले हैं काश, इसको हम याद करने वाले हैं काश शब्द से। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। काश, काश आपकी यात्रा, काश आपकी यात्रा रद्द हो जाए, रद्द हो जाए। क्लियर, रद्द हो जाए। क्यों भैया, क्यों रद्द हो जाए? क्योंकि आपके साथ हमारा दिल लग गया है, ऐसे समझो इसको। काश आपकी यात्रा रद्द हो जाए, तो यहाँ पर इसकी की भी आ गई और यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर, ये काफी अच्छा वर्ड लगा मुझे। ओके, थर्ड वर्ड के बाद हम चलते हैं फोर्थ वर्ड। फोर्थ जो वर्ड है वो है गैप। गैप इसका मतलब होता है आश्चर्यचकित रह जाना, और इस गैप को हम याद करने वाले हैं गप्पे। होता है ना, गप्पे हाँकना, गप्पे मारना, बस अपनी बड़ाई में गप्पे बोल देना, तो यही चीज है। और हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। उसके, उसके गप्पे सुनकर, उसके, अरे यार ये फिर से, फिर से मेरे से गलती हो गई, एक मिनट। उसके, उसके गप्पे सुनकर, उसके गप्पे सुनकर मैं हैरान हो गया या मैं आश्चर्यचकित हो गया। आश्चर्यचकित यानी हैरान होने वाली एक ही बात होती है, मैं आश्चर्यचकित, आश्चर्यचकित हो गया। क्लियर, एक बार फिर से देख लेते हैं। गैप, गैप का मतलब होता है आश्चर्यचकित, और हमने इसको याद किया गप्पे से। उसके गप्पे सुनकर यहाँ पर इसकी मीनिंग की भी आ गया और आश्चर्यचकित हो गया, यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर। और जो इस वर्ड, इस वीडियो का जो लास्ट वर्ड है वो है कैलेमिटी। कैलेमिटी, ओके, ऐसे ऐसे लिखते हैं, हाँ, कैलेमिटी, संकट। इसका मतलब होता है संकट, और कैलेमिटी को हम याद करने वाले हैं आ, काली मिट्टी से, काली मिट्टी से। क्लियर, अरे यार, काली मिट्टी से। और एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। काली, काली मिट्टी, काली मिट्टी उर्वरक, काली मिट्टी उर्वरक के कारण, उर्वरक के कारण संकट में है, संकट में है, आपदा में है, संकट में है। क्लियर हुआ। कैलेमिटी, कैलेमिटी का मतलब होता है संकट, और इसको हमने याद किया काली मिट्टी से, काली मिट्टी उर्वरक के कारण संकट में। एक बार जल्दी से पांचों वर्ड को रिवाइज कर लेते हैं। पहला जो वर्ड हमने किया गॉक, गॉक का मतलब होता है बेतुका इंसान, और हमने इसको याद किया भौंक। कहते हैं ना कि बेतुके आदमी पूरे दिन भौंकते रहते हैं या भौंक ही रहा है पूरे दिन से। अगला जो वर्ड हमने किया पैकेडिलो, पैकेडिलो का मतलब होता है महत्वहीन, और हमने इसको याद किया है पक्का दिल से। पक्के दिल वाले लोग क्या करते हैं भैया, महत्वहीन बातें करते हैं। इसके बाद जो थर्ड वर्ड हमने किया है कोश, कोश का मतलब होता है रद्द करना, और इसको हमने याद किया है काश, काश उसकी यात्रा जो है वह आपकी यात्रा रद्द हो जाए ताकि हम एक साथ टाइम बिता सकें। क्लियर। अगला जो वर्ड हमने किया है गैप, गैप का मतलब होता है आश्चर्यचकित। इसका मतलब, इसको हमने याद किया है गप्पे से, उसके गप्पे सुनकर भाई साहब मैं तो आश्चर्यचकित रह गया।
अगला जो लास्ट वर्ड हमने इस वीडियो के कैलेमिटी से, कैलेमिटी का मतलब होता है संकट, संकट, और इस वर्ड को हमने याद किया है काली मिट्टी से। काली मिट्टी जो है वो उर्वरक के कारण, उर्वरक के कारण यहाँ पर इसके की है, उर्वरक के कारण क्या है, संकट में है। क्लियर? आई थिंक आप लोगों को ये पांचों वर्ड याद हो गए होंगे, याद हो गए होंगे तो इस वीडियो पे लाइक तो बनता ही है, और इसको सब्सक्राइब करें इस चैनल को और शेयर करें वीडियो को भी और चैनल को भी, दोनों को ही, दोनों को ही आपको शेयर करना है। ओके, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को एक लिंक मिल जाएगा, पेज का लिंक मिल जाएगा फेसबुक के, वहां पर आप जाके उसको लाइक कर लीजिए। वहां पर आप लोगों को आपके ही एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। साथ ही साथ आप लोगों को टेलीग्राम का भी चैनल मिलेगा, आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर भी पीडीएफ अपलोड होती रहती है। Thank you for watching this video.